हाय दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप एंड्रॉयड फ़ोन के थ्रू किस तरह streamyard के लाइव सेशन को ज्वाइन कर सकते हैं। सिंपल उसके लिए आपको लिंक चाहिए streamyard का, जो कि लाइव सेशन की डिस्क्रिप्शन में मौजूद होता है। अगर वहाँ नहीं है तो जो ऑर्गेनाइज़र है उस लाइव सेशन का, आप उसे प्राइवेटली मंगवा सकते हैं मैसेज करके। तो वो लिंक कुछ इस तरीके का होता है streamyard. आप इस पर सिंपल तरीका यह है कि क्लिक करें। क्लिक करने के बाद एक और विंडो खुल जाएगी। उसमें आप वो कह रहा है कि टैप थ्री डॉट बटन्स, तो वो टैप थ्री डॉट बटन्स का मतलब ये है कि ये जो ऊपर तीन बटन है इस पर टैप करें तो आपके पास ये चीज़ आ जाएगी। अगर आप सैमसंग इंटरनेट में खोलना चाहते हैं सिंपल आप इस पर क्लिक करेंगे, लेकिन अगर आप क्रोम में खोलना चाहते हैं तो आपको लिंक कॉपी करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप, आसान तरीका यही है कि आप सैमसंग इंटरनेट पे क्लिक करेंगे तो आपका कुछ इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ पे आपसे वो कैमरा और ऑडियो माइक्रोफोन की एक्सेस मांगेगा, तो आपने यहाँ पे अलाउ अलाउ क्लिक करना है ताकि आपके फ़ोन की माइक्रोफोन और उसकी कैमरा एक्सेस हो सके। तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा। और आप जैसा कि नीचे देख रहे हैं कि एंटर अ नेम, तो आप एंटर नेम में आपका जो भी नाम आप चाहते हैं डिस्प्ले हो वो आप यहाँ पे टाइप करें, ठीक है, और एंटर अ ब्रॉडकास्ट कर दें। तो आप कुछ इस तरीके की आपके पास आ जाएगी कि आप इस वक्त बैक स्टेज पे हैं और ये आपको तब तक शो होगी जब तक ऑर्गेनाइज़र जो है वो आपको लाइव सेशन में एक्सेप्ट नहीं करता। तो वो जैसे ही आपको एक्सेप्ट करेगा तो आपकी विंडो कुछ इस तरीके की चेंज हो जाएगी और आपको मालूम हो जाएगा कि आप लाइव सेशन में हैं। तो आप देखें you are in the show, तो यहाँ पे आप मुख्तलिफ़ लोग देखेंगे, जो जो आपके साथ ज्वाइन है वो लोग आपकी स्क्रीन पे आ जाएंगे। और आप इसी दौरान अपना माइक बंद करना चाहते हैं, बात नहीं करना चाहते तो सिंपल बंद कर दें। कैमरा किसी को नहीं दिखाना चाहते, कैमरा आप ऑफ़ कर सकते हैं, कैमरा फ्लिप कर सकते हैं आगे पीछे। और अगर आप चैट देखना चाहते हैं लाइव, तो लाइव कमेंट्स भी आ रहे होते हैं, प्राइवेट चैट भी होती है। प्राइवेट चैट वो है जो कि आप सिर्फ ऑर्गेनाइज़र या वो लोग जो लाइव आपके साथ बैठे हैं उनको मैसेज कर सकते हैं। और अगर आपने लाइव कमेंट्स देखने हैं जो व्यूअर्स दे रहे हैं वो आप यहाँ देख सकते हैं। और इसको सिंपल क्लोज़ कर दें। अगर आप चैट लीव करना चाहते हैं तो सिंपली आप लीव को दबा दें तो आपकी चैट ख़त्म हो जाएगी। बहुत शुक्रिया वीडियो देखने का।